सूरा मेरे मज़ पमान तक्ठण फिर में जिक्खा पधिंसमादियानी पुद्धं सब्सक्राइब अलगले तरहीं की परिभासा इसके लगले किसाफ से हैं पर हम यहां परिभासाओं में नहीं जा रहे क्योंकि हम यहां यह देखने जा रहे हैं कि समर संग के लिए काड यानी समय टाइम की क्या महता है और कैसे हम इससे अपना फायदा उठा सकते हैं हम सारी बात समर संग के फायदे के लिए करते हैं अपना ग्यान बगारने के लिए या अपनी बुद्धी को दिखाने के लिए या हम कितने बड़े ग्याता हैं या बुद्धी बिलास करने के लिए हम यहां कोई काम नहीं करते हैं अगर आप देखेंगे दुनिया में तो जित time है एक निश्चिस समय है या अलग-अलग different time है जो एक निश्चिस समय पे समय पे अगर कोई काहिकरम किया जाता है कोई event किया जाता है उसकी सफलता की guarantee पूरी होती है और अगर बहुत ज़्यादा energy भी लगाए जाए और अलग-अलग समय पे किया जाए तो उसकी असफलता की guarantee भी पूरी है इसको ऐसे समझें आप जैसे हमारी जो moment चल रही है इतने सारे संग्ठनों की जब कोई हमारा आदमी मरता है या मारा जाता है या कोई मुसीवत हमें आती है तो हमारे लोग दुनिया में सबसे ज़्यादा महनत करते हैं सबसे ज़्यादा जागने जगाने में लगे हुए हैं सबसे ज़्यादा पैसा खर्च कर रहे हैं और सबसे ज़्यादा पुराने बुद्धिमान और पुराने लड़ा के रहे हैं कोई मुकाबला उनका दुनिया में है नहीं पर एक सिर्फ वो समय को नहीं समझ पाते हैं वो इसलिए वो अलग-अलग समय पे जाके वो बात को करते हैं अलग-अलग समय पे जाके सैमिना लगाते हैं अलग-अलग समय पे जाके सम्मिलन करते हैं उनको समय का ज्यान या समय का बोध नहीं है और जो म हमारे एक समय और एक टाइम के वहीं हैं वो सफल हूई हैं जैसे दो Αप्रेल का दो ने पimatल की प्रसान है उन्होंने एक चुना असम गद्यक मों में आ गई सुर्फ एक टाइम के फैक्ट की विचे टाइम इतना बड़ा फैक्टर है कि आपकी पूरी जिंदगी की मेहनत पे पाने भी फिर सकता है और आपकी थोड़ी सी मेहनत से भी पूरी जिंदगी बना सकता है इसलिए जो हमारे विरोधी लोग हैं जो समणों के वि किया जाता है यह पाली का सब्द है मुहरत पर वो जो मुहरत निकालते हैं उन्हें हमसे सीखा तो वो क्या करते हैं एक समय निश्चित करते हैं सालों पहले महीनों पहले सदियों पहले जैसे हमारा एक मेला है जिसको कुम का मेला बोलते हैं वो हम बारे साल पहले निश्चि होना है ये बारे साला कारिक्रम हो गया फिर चार-चार साल में भी कारिक्रम रखते हैं वो इवेंट भी हम पहले से टाइम बताते हैं जिसको कुम का मिला बोलते हैं अद्ध कुम बोलते हैं अद्ध कुम बोलते हैं उसके बाद में फिर हम सालाना कारिक्रम बताते हैं जो पू फिर्चार का माध्यम इतूना नहीं था पर event और moment को बनाए रखना है. इसलिए चंद्रमा की कलाओं के साथ में पुर्ण मासी और मावस के साथ में हम टाइम को बाहनते थे और अपने काम को टाइम के साथ में बाहनते थे. और इस तरह से हम लोगों को मैसेज देते थे जो सालों पहले उनकी दिमाग में रहता था फिर वो अपने आपके उसको याद कर लेते थे क्योंकि वो फिक्स हो जाते थे कि इस पूरन मासी को यह होगा उस पूरन मासी को वो होगा सरत पूरन मासी को ऐसा है ग्रिस जो पूरन मासी उसको ऐसा है बसंत की पूरन मासी को ऐसा है ये सारी पूरन मासी हम पहले से फिक्स कर लेते थे ये टाइम का मेनेजमेंट हमारा बहुत पुराना मेनेजमेंट है जिसको लोगों ने हमसे ले लिया, हमसे सीखा और हम इसको भूल गए, हमें इसका पता नहीं है महनत हमारी उतनी है इसलिए जितने भी इवेंट होते हैं उनके बाकाइदा कलंडर चपते हैं वो टाइम मेनेजमेंट का कलंडर उनके दिमाग में फिट किया जाता है और फिर बाद में इसको समय के घंटों के और मिनट के हिसाब से जब घंटे मिनट समय क्यों कि पहले तो पहर चलते थे दो पहर यानि कि जब दो पहर पास हो जा तो उसको दो पहर बोलते थे तो पहर ही या ती पहर हो गए या चो पहर हो गए या च्छे पहर हो गए तो पहर के हिसाब से बोला करते थे फिर ये घंटों में मिनट में आगे तो उन लोगों ने घंटे और मिनट के हिसाब से डाला स कर दिया और ऐसा टाइम देते हैं कि आदमी सवाल भी नहीं करता कि आक़ए साथ बचके तेतालेस मिनटबे ओली जलने का महुर्ब किस ने निकाला और कैसे निकाला आकर रात को छे बचके पैतालेस minute पे ये जो दिवाली पूजा होगी ये कैसे होगी क्योंकि एक टाइम पे event करना है अगर एक टाइम पे event नहीं होगा तो moment नहीं बनेगा एक टाइम पे अगर event नहीं देंगे तो लोगों में एकटा होने की भावना नहीं आएगी अगर मालो खुला छोट दिया और कह दिया कि दिवाली वाले दिन जो जिसकी पूजा चपचा चप करे तो बिखर जाएगा मामला या यह कह दिया कि भई जो ये होली है ये होली पूरे दिन में कभी भी भी जलाओ तो लोग सुबह जलागे बैठ जाएगा कोई साम को तो विखर जाएगा तो एक साथ मुवमेंट नहीं बनेगा इस मुवमेंट को और भी तरीके से हमारे गुरूदों में इस्तमाल किया जा सकता है जैसे आपने देखा होगा कि एक टाइम पर एक की दिन देश और विदेश में दूद पलाने का मुवमेंट है वो दूद पलाने का मुवमेंट रोज भी हो सकता है उसके बाद कभी नहीं हुआ पर मुवमेंट बनाए जाती है चेक की जाती है जैसे थाली और छाती पीटने का जो मुवमेंट है या थाली बजाने का है बीमारी से थाली का कोई सम्मंद नहीं है पर मुवमेंट देखा जाता है कि इस मुवमेंट इस मुसीवत के समयवी लोग सटी को धारण है जो लोग हम भूल गए हैं हम जो यहां कर रहे हैं आज वजे में हमने समय बंदा हुआ हुआ है कि आज वजे हम लोग यह इखटे होंगे तो वह हम सफलता पा रहे हैं वूर आज बज़ एग्चैक्ट आ जाते हैं पर उसे भी बड़ी सफलता हम इस बात पा रहे हैं कि हमने सनिवार को बांध लिया यानि सुप सनिवार को बांध लिया और हम कहीं भी हों सनिवार को हमें हर हलत में नोवजे जुड़ना है यह हमारा बंधने का काईकरम पुराने समय का दुबारा से समय को बाढ़ने का आना सुरू हो गया इस तरह से हम समय को बाढ़ सकते हैं पर कारे को समय में बाढ़ना क्यों जरूरी है पहले कारे को समय में नहीं बाढ़ना जाता था समय बद्ध काईकरम नहीं हुआ करते थे पहले इवेंट वाले काईकरम समय बद्ध होते थे पर बुद्ध क करांती अगर आप देखेंगे तो उसमें का जिक्र नहीं है और बुद्ध की अगर आध्यात्मिक जो करांती है जो स्प्रिचल करांती है उसमें जो उन्होंने टम्स बताये हैं जितने भी उन्होंने डायमेंशन नहीं है उन्हों डायमेंशन में टाइम नहीं है समय नहीं है क अभी हम आपात काल में जी रहें जब आपात काल में आदमी होता है तो समय को बढ़ाना पड़ता है अब समय कैसे बढ़ाएंगे समय को बढ़ाया जा सकता है समय को बढ़ाया इस तरह से जा सकता है कि आपने अगर एक महिने में जो काम किया वो आपने सपोज दस नंबर का का किया दस लेवल का काम किया और समय आपको कम है तो आप अगर एक महने में सो लेवल का काम करते हैं दस कुना ज्यादा महनत करते हैं दस की बजाए सो लेवल पे पहुंच जाते हैं तो आपने अपने नो महने कमा लिए यानि आपने समय को नो महने पीछे छोड़ दिया जो काम एक पेड़ अगर एक साल में एक फिट बढ़ता है और अगर हम उसमें ऐसी दवाई डालने के वो एक साल में दस फिट बढ़ जाए तो हमने दस साल कमा लिए यानि दस साल हमने कवर कर लिए तो मुवमेंट हमारी आपात काल में है और टाइम हमारा पिछला जो है वो भागती हैं दोरती हैं और लगातार अपना काम करती है उसमें हम सारे काम छोड़ेटे उसकाम में लग जाते हैं तो वो अपना मिसन पूरा कर लिते हैं शोट पीरिड में इसलिए टाइम बढ़系 यानि समय बढ़ काला बढ़ यह हमारा जो मुवमेंट है यह चल रहा है और ये कालबद्धी चलेगा, हमारे पास समय ज्यादा नहीं है, इसलिए समय की गंभीता समझें, आज भी हमने टेनिंग में अपने 10 मिट खो दिये, अगर हम 10 मिट पहले जुड़ जाते, 20 मिट पहले जुड़ जाते तो गप मार लेते, मगर हमने पहले दिन की टेनिंग है, इसल अगर हम समय बचाएंगे, तो हम समय कमाएंगे, और अगर समय कमाएंगे, तो हम मुवमेंट कमाएंगे, हम समझ संग कमाएंगे, इसलिए बात को कहना है, जितनी जल्दी जितनी असदात है किस हम कह देंगे, उतना ही हम समय बचाएंगे, और कामों में समय लगाएंगे, औ और भी लोगों को अपने ideas बताने में आएंगे। और movement में काम आएगा और कुछ नहीं करेंगे। तो अपनी सेहत के लिए ही कुछ ना कुछ कर लेंगे। तो वो समय बचाना भी आभी समय कमाना होता है, moment को कमाना होता है। समय अनुकूल और पिट्टिकूल होता इसकी पहचान बहुत जोगी है अगर किसी व्यक्ति को समय की पहचान नहीं है क्योंकि पुराने समय में तो काल यू हुआ करते थे कालू यानि काल यू काल को जानने वाले समय को जानने वाले होते थे बुद्द सबसे बड़े काडू हैं सबसे बड़े काडू है या कालू है वो इसनी है क्योंकि वो 1215 साल आगे तक का देख लिए थे और उनको समझ में आ जाता था कि क्या समय है क्या नहीं और वो अनुकूल समय को और प्रिटीकूल समय को पहचान देथे ये जो विद्धा है ये जो एजूकेशन है ये जो जानकारी है ये हर एक वेक्टी को डबलप करनी चाहिए और इसको डबलप करने के लिए कुछ नहीं करना सिर्फ आपको सोचना है और पुराने महापुरसों की बातों को ध्यान देना है और जो अपने विरोधी लोग हैं वो कैसे समाल करने हैं क्या करने हैं और हमारे सहयोगी लोग क्या करने हैं इसकी जानकारी आप रखेंगे थोड़े से कान खुले रखेंगे थोड़े से आँक खुली रखेंगे थोड़ा सा अपने विचारों को खुड़ा रखेंगे तो आपको काड़ियू बनने में देर ने लगे काड़ियू बनने का यानि काल को जानने का काल का ग्याद करने लिए कोई हाज जरूतनी पड़ती है पर जो लोग व्यपस्थना साधना करते हैं वो जल्दी समझ जाते हैं अगर वो सच में व्यपस्थना साधना नियम के हिसाब से करते हैं तो वो सामने वाले के चेहरे देखे एवर्ट्रेशने देखें, बता सकते हैं, कि इससे मेरी वारता ठीक होने बारी है या खराब होने बारी हैं, तो अनुकूल समय और पिटिकूल समय समरसंग के लिए कैसा है कैसा नहीं है, आज के समय अगर आप निगहाड डालेंगे, तो समरसंग के लिए ये सबसे अनुकूल समय चल रहा है सबसे अनुकूल समय इसनिये चल रहा है क्योंकि समढ़ संग की जितनी अच्छाईया है वो सारे लोगों को आवशकता है हर लोग समढ़ संग जैसी किसी चीज़ को ढून रहा है और समण संग की जो जितने भी एक्समेंट उसके वरोध में होने थे वो लगबग हो चुके हैं और कहीं कोई उम्मीद और आस है नहीं ऐसा ही समय तब था जब बुद्ध ने मूवमेंट इस्टार्ट की बुद्ध की मूवमेंट के समय भी बहुत ज़ादा यहां पाप कर्म और बहुत ज़ादा पाप ची चलती थी वो अनुकूल समय था उस अनुकूल समय में बुद्ध ने जो समण संग जो संगों को दुबारा से उचाई ये पर पहुंचाया उसके बाद में बहुत साल ते चला 16-17 साल ते चला फिर पिट्टीकुल समय आया पर वो लोग नहीं समझ पाए ये मुव्मेंट चलता रहता है इसलिए ये जो अनुकुल समय है अगर आप इसमें चूप गए अगर ये आपके हाथ से निकल गया आप इसको नहीं पचान पाए तो ज़्यादा समय नहीं है उस समय बाद ये बहुत ज़्यादा पिट्टीकुल हो जाएगा पिट्टीकुल इसलिए हो जाएगा कि अभी आपके पास में वो सब काम करने की आजादी और लिबर्टी है जो आप सोच रहे हैं पर अगर आपने उस काम को अभी नहीं किया और आप उसको टालते गए टालते गए कर लेंगे अभी तो कोई दिक्कत नहीं है करने तो दिक्कत एक साथ आती है परेसानी एक साथ आती है कब अर्थ को एक आ जाता है इसका कहीं कोई आता पता नहीं है हलकी सी वाइबरेसन होती है जमीन खिसक जाती है क्योंकि इसकी जो तैयारी है अर्थ को एक आने की वो कैई सो साल से चलती है अर्थ के अंदर जो उसकी कोर है उसके अंदर जो लावा है वो घूमता रहता है और वो जमीन को धकेलता रहता है और वो धकेलते धकेलते जब एक पॉइंट पर आ जाती है तब वो जमीन खिसकती है तब उपर की जो पलेट है जो टेक्टिनिक पलेट है तब वो जाके हिलती है तब अर्थ कोई काता है बना नीचे तो मूवमेंट चलता ही रहता है कोर के अंदर लगाता चलता रहता है वैसे ही पिटिकूल समय की जो त्यारी है जो हमारे पिटिकूल लोग है जो पिटिरोधी लोग है वो सारे के सारे त्यारी करते रहते हैं और काम करते रहते हैं पर उनका रिजल्ट एक साथ आता है, तो अभी रिजल्ट नहीं आया है उनका, तो हमारे पास में समय है, यह अनुकूल समय है, पर जब उनके प्रिटिकूल प्रेणाम आ जाएंगे, उसके बाद में हम यह सब चाहेंगे करेंगे, उस समय तक तो बंदिस हो जाएगी, उस समय तक तो परिशानी हो जाएगी, समय परिश्थिती टाइम हमारे लिए अनुकूल नहीं रहेगा, जो बात आज हम कर रहे हैं वो बात नहीं कर पाएंगे, जो हम मिल रहे हैं वो नहीं मिल पाएंगे, इसलिए अनुकूल समय की अगर पहचान है तो तो हमारे बचने की गारंटी है और अगर आपको अनुकूल समय की पहचान नहीं है या आप लोगों को अनुकूल प्रिटिकूल समय में पहचान नहीं करा सकते तो फिर आपके लिए मुसीबत और हम सब के लिए मुसीबत आना लगबगते है जो समय की पहचान ह वो हमारे अस्तित को भचा सकती है और वो मिटा भी सकती है क्योंकि सही समय अगर आपने पहचा लिया तो सही स्टैप आप ले लेंगे सही स्टैप आप उठा लेंगे सही कदम उठा लेंगे तो उसका सही पढ़नाम आएगा यानि सम्यक समय की पहचान अगर आपने कल ली तो सम्यक आप पहचान करके सम्यक आप कदम उठाएंगे सम्यक एक करेंगे और सम्यक एक का सम्यक ही परणाम आदा है पर अगर आपने इसको नहीं पेचाना तो असम्यक हो जाएगा तो असम्यक सम्यक पे अगर आप कोई निकल गया है उसका अफसोस नहीं करना चाहिए इस अफसोस इसलिए नहीं करना चाहिए क्योंकि समय जो चला गया चला गया पर समय को भरपाई करना समय को पकड़ना और समय को दुवारा से खीच के लाना ये हमारे हाथ में कोई ये कहता है कि जो में निकल गया वो हासनिया आ सकता है क्योंकि जैसे हम को देख लाख लोगों को इखटा करना है या दस लाख लोगों को इखटा करना है या एक सो बीस को लोगों को इखटा करना है तो हम जो काम चालिस साल में सतर साल में कर रहे हैं अगर वो सतर साल में है और यह सो साल में भी ना त्यार हो यह डिपेंड करता है कि आप कितना समय को समझगे कितना समय को पकड़ना चाहते हैं कितने कोई आदमी यह कहे अभी मैं सतर साल का बुड़ा हो गया अब मैं काम नहीं कर सकता वो सतर साल का जितना काम है उसको एक साल में कर सकता है अगर व उसका भी कोई फायदा होने वाला है नहीं वो पृतिकूल समय में आता है इसलिए जो चला गया है उसका अफसोस नहीं करना है और जो हाथ में है उसको पगड़े कर रखना है उसको बढ़ाना है समय का जो फैक्टर है वो सफसे जादा इंपोर्टेंट है समय का फैक्टर इसल साल है हमारे पास ही 20 साल है इसलिए समय की जो चीज है दोनों के ब्रावर हैं यह अलग बात है कि उनके पास रिसोर्स आज हैं हमारे पास नहीं है पर हमारे पास पहले रिसोर्स थे इसलिए रिसोर्स पहले थे अब नहीं है फिर आ जाएंगे कोई दिक्कत नहीं है उनके पास में जन संक्या बल नहीं है जो हमारे पास से हमें सास है इसलिए हम अपने टाइम मेनेजमेंट से अगर अपने रिसोर्से जो में रिसोर्सेस है हुमन रिसोर्सेस अगर उसको कवर कर लेते हैं उस तक पहुंच जाते हैं तो जो physical resources हैं वो अपने आप create हुजाते हैं अपने आप आजाते हैं इसलिए समय बद्धकाई करम और समय की जो निश्चिता है उसका importance हमको सीखना चाहिए किसी भी moment में अगर हम हर चीज का ध्यान रखें और समय का ध्यान ना रखें तो वही result आएगा जो 2 अपेल 18 को आया और ज जैसे राइस्थान के अंदर जो बच्चा मरा है उसमें सब ने कुम मेहनत की सब लोग गए पर परेणा मुल्टा आ गया इसलिए आ गया क्योंकि एक समय पर नहीं गए समय की जानकारी नहीं है एक समय पर सारा देश एक साथ सिल्ला था एक साथ थाली भी पीड़ता एक पर या अपने हाथ पर काली पट्टी बांग देता एक साथ अगर अपने हाथ से लिखके तक्ती पर लिख देता कि ये जर्म हमें बड़दास नहीं है इनको जिल पहुचा और इनको सजाय मौत दी जाए तो सजाय मौत देर भी पढ़ती क्योंकि पूरा देश एक साथ पर एक साथ नहीं होता, इसलिए सजा देने वाला जानता है कि ये एक साथ नहीं है, इसलिए कोई फरक नहीं पड़ता, समय अगर आप एक चुनेंगे, तो दिवाली जैसा जो फेस्टिबल है, वो इसलिए important है, क्योंकि सारे लोग एक समय पिखटे होते हैं, एक समय पूजा करते उस दिन देश की सारी जो वहिकल है, गतिवितिया बंद हो जाती है, अगर दिवाली की रात को आप देखेंगे, कभी बहार निकलेंगे, क्योंकि मैं दिवाली की रात को क्या वार मैंने आउटिंग की है, दिवाली की रात देश में कर्फू लग जाता है, दिवाली की रात नहीं रुकना है तो मत रुको, पूरी सूमसाम रहते हैं, बजारोगी रोनक साम तक बंद हो जाती है, पूरा देश लगवग बंद हो जाता है, हर लोग, हर आदमी अपने अपने घर में होता है, सिर्फ इसनी है, क्योंकि उनका जो टाइम है, वो सालों से फिक्स है, और वो इवेंट हमारा ही है, यह सारे इवेंट हमारे हैं, जितने ही भारत में चलते हैं, यह टाइम मैनेजमेंट के इवेंट हैं, जो हमने बनाए हैं, अपने लोगों को movement में बगर ये हमारे हाद से निकल चुके हैं इसलिए हमको दुबारा सीखना है दुबारा बनाना है और उसकी procedure हम यहां समण संग में लगाता चल रहे हैं सन्नी वाद जो सन्नी पाद बहुले वो एक इसका हिस्सा है और 9 बजी जो हमें खटे होते हैं वो इ जत्कना सीखते हैं टाइम उनकी जत्करता है और जो लोग टाइम की जत्कना नहीं सीखते हैं टाइम उनको समय उनको मिट्टी में बिला देता है उनकी अस्तित में नहीं मिलते हैं धन्यवाद किसी का कोई पसन होता पूछे आप सबी से यह निविदन है कि अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भीजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है, ये सबी copyright free हैं, आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे य क्योंकि धम सबका है, हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है, या महापुर्सों का है, उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं, हमारा सिर्फ इतना right है इसके, कि हम इसको load कर देते हैं, बाकी सारी ये पूजी आपकी है, धन्यवाद संगम सरेन गच्छाम। संगम सरनं गच्छाम। दूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छाम। दूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छाम। दूतियं पी धममर सरनं गच्छाम। पूझियं पिदमम्सर्णंगेच्शामी तर्लितियं पिसंगं सर्णंगेच्शामी दोगियं पी सन्यम सर्णं गच्छामी तरतियं पी बुद्धम सर्णं गच्छामी दोगियं पी सन्यम सर्णं गच्छामी तरतियं पी सन्यम सर्णं गच्छामी पी सन्यम सर्णं गच्छामी तरतियं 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 गच्